स्वागत है आपका टुडे Current Affairs में। शुरू करते हैं आज का प्रश्न। केंद्रीय आयुष मंत्री श्री सर्बानंद सोनोवाल ने 12 जनवरी को कहां क्षेत्रीय होम्योपैथी अनुसंधान संस्थान और एकीकृत आयुष कल्याण केंद्र के स्थायी परिसर की आधारशिला रखी? ए गुवाहाटी, B Kolkata, C Shillong, D Dibrugarh. Answer A गुवाहाटी। Explanation क्षेत्रीय होम्योपैथी अनुसंधान संस्थान और एकीकृत आयुष कल्याण केंद्र के स्थायी परिसर की आधारशिला केंद्रीय आयुष मंत्री श्री सर्बानंद सोनोवाल ने अजारा, गुवाहाटी में रखी। इस परियोजना के लिए तिरपन दशमलव आठ नौ करोड़ रुपये स्वीकृत किए गए हैं। उन्नीस सौ चौरासी में क्षेत्रीय होम्योपैथी अनुसंधान संस्थान की स्थापना गुवाहाटी के ओडालबकरा में एक किराए की इमारत में होम्योपैथी की नैदानिक अनुसंधान इकाई के रूप में की गई थी। अगला प्रश्न, किस राज्य में मलकानगिरी हवाई अड्डे का उद्घाटन किया गया है? A Paschim Bengal, B Madhya Pradesh, C उड़ीसा, D Jharkhand. Answer C उड़ीसा। Explanation उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने मंगलवार को मलकानगिरी में नए हवाई अड्डे का उद्घाटन किया। 233 एकड़ क्षेत्र में फैला हवाई अड्डा गौडागुडा पंचायत क्षेत्र के कटलगुडा में स्थित है। इसे 70 करोड़ रुपए की लागत से विकसित किया गया है और इसका रनवे 1620 मीटर लंबा और 30 मीटर चौड़ा है। पहले चरण में 9 सीटर वाले विमानों के इस हवाई अड्डे से संचालित होने की संभावना है। अगला प्रश्न,
हाल ही में किस राज्य में कॉलेज फगथांसी मिशन की शुरुआत की गई? ए असम, बी मणिपुर, सी Meghalaya, D Arunachal Pradesh. Answer B मणिपुर। Explanation मणिपुर के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह ने बिष्णुपुर जिले में मोइरांग कॉलेज में आयोजित एक समारोह में राज्य में सरकारी कॉलेजों को बेहतर बनाने के लिए कॉलेज फगथांसी मिशन की शुरुआत की। कुल मिलाकर 24 कॉलेजों को इस मिशन के तहत लिया गया है और प्रत्येक महाविद्यालय में 2.5 करोड़ रुपए की लागत से सुविधाएं विकसित की जाएंगी। अगला प्रश्न,
नए कानून के अनुसार चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा किस समिति की सिफारिश पर की जाएगी? ए भारत के मुख्य न्यायाधीश, विपक्ष के नेता और एक केंद्रीय कैबिनेट मंत्री, बी प्रधानमंत्री, विपक्ष के नेता और एक केंद्रीय कैबिनेट मंत्री, सी प्रधानमंत्री, विपक्ष के नेता और भारत के मुख्य न्यायाधीश, डी प्रधानमंत्री, भारत के मुख्य न्यायाधीश और एक केंद्रीय कैबिनेट मंत्री। आंसर बी प्रधानमंत्री, विपक्ष के नेता और एक केंद्रीय कैबिनेट मंत्री। एक्सप्लेनेशन नए कानून के अनुसार मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति प्रधानमंत्री, विपक्ष के नेता और एक केंद्रीय कैबिनेट मंत्री की समिति की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी। हालांकि इस नए कानून पर रोक लगाने के लिए सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर की गई थी, परंतु सुप्रीम कोर्ट ने सीईसी और ईसी की नियुक्ति पर नए कानून पर रोक लगाने से इनकार कर दिया। अगला प्रश्न,
संसद का बजट सत्र इस महीने की किस तारीख से शुरू हो रहा है? ए 28 जनवरी, बी 29 जनवरी, सी 30 जनवरी, डी 31 जनवरी। आंसर डी 31 जनवरी। एक्सप्लेनेशन संसद का बजट सत्र इस महीने की 31 जनवरी 2024 को शुरू हो रहा है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन 1 फरवरी को अंतरिम बजट पेश करेगी। सत्र की शुरुआत संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के संबोधन से होगी। इस सत्र के 9 फरवरी तक चलने की उम्मीद है।